दोस्तों इस वीडियो में हम पूछांगे जीके का पात्य बरहिमायदार सवाल जो जीवन बनाने में मदद करेगी तो चलिए इस कमाल की वीडियो को बेगर टाइम नश्ट किये हैं और पूरा वीडियो जरूर देखेगा सवाल नमबर एक,बच्चे को पढ़ाई में मन क्या नहीं लगता है दोस्तो नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, मेरे भाई, मेरे दोस्त, तुरंत और जल्दी करनेजे, अच्छा जबन करने के रहेगे दोस्तो इसका सही अंसर है, सेव नहीं खाने के कारण बच्चे लोगों को परहाई में मन नहीं लगता है, तो घर के भविश जो है, वो खराब हो जाती है, इसलिए बच्चे लोगों को सेव खिलाएं, दूद खिलाएं, एक दूद चीज जरूर खिलाएं, बच्चे लोगों और सिहत आच्छा बनाएं सवाल नमबर दू ज्यादा अम्रूद खाने से कौन बीमारी उत्पन सरीर में हो जाती है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर की जगा आच्छा आच्छा जंकारी के लिए आच्छा दूस्तो इसका सफय अंसर है लीबर खराब होता है और अंतरी में पानी हो जाती है तो सारि प्रोब्लम हो जाती है इसलिए ज्यादा अमुरूर्थ ने कि ओल गाल था एक चिटकी नमक डाल करके खाने से कोई परकार की बीमारी सरीर में नहीं होती है। सवाल नमबर तीन सबसे ज़्यादा विटामिन कौन सा चीज में मिलता है सिहत बनाने के लिए दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आच्छा जनकारी हमेशा मिलती है और मिलती रहेगी दोस्तों इसका सही अंसर है मु मुझभली खाना चाहिए कि आधा केजी मीट में जितना बिटामिन मिलता है उतना 200 ग्राम मुझभली में मिलता है सवाल नमबर 4 केला खाने से कौन बीमारी मीटी जाती है दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा आच् केला की सब्सक्राइब नहीं खाते हैं उन लोगों पेचीज की बीमारी हो जाती है तो ऐसे वीडियो की जनकाई चाहिए तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब मेरे दोस्त जरूर कीजिएगा आच्छा जनकारी के लिए सवाल नमबर 5 सब्सक्राइब में मासाला डालने से कुई परकार की बीमारी पेट में नहीं होती है इसलिए सो मासाला डालें उसके बाद में खाना बनाए तो कुई परकार की बीमारी नहीं होगी तो सब पैसा जो है हम लोगों बहुचेगा नहीं तो बार बार पर साब लगता है लेटनी लगता है खाना के खराबी के चलते हैं